देश में कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं देश की जनता ही लॉकडाउन के नियमों की सरेआम धज्जियाँ उड़ाती देखी गई हैं। हालाँकि गोवा देश का वो राज्य है जो कोरोना मुक्त है और इसको बरकरार रखने के लिए राज्य सरकार पूरी तरह से चौकन्नी है। इसी वजह से गोवा सरकार की राज्य कार्यकारिणी समिति ने नया आदेश जारी किया है। इस आदेश के तहत पेट्रोल या राशन खरीदने के लिए फेस मास्क पहनना अनिवार्य होगा। बिना फेस मास्क के लोगों को ना ही पेट्रोल दिया जाएगा और ना ही राशन। कोरोना वायरस प्रबंधन और राहत कार्यों की देखरेख कर रही कार्यकारिणी समिति ने सार्वजनिक स्थानों पर मास्क के उपयोग को लागू करने के लिए कार्य योजना तैयार करने का संकल्प भी लिया। सरकार के इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए सरकारी प्रवक्ता ने सुझाव दिया कि एसईसी ने फेस मास्क को लेकर जो फैसला किया है, उसे लागू करना बहुत जरूरी है, लेकिन इसे सही तरीके से सफल बनाने के लिए राज्य को अभियान शुरू करना चाहिए, जैसे कि no mask no petrol, no mask no ration या सामान। वहीं दूसरी तरफ एसईसी ने सचिव को नागरिक आपूर्ति, सूचना और प्रचार निदेशालय के जरिए महामारी के कारण मास्क पहनने और चेहरे को ढकने के लिए एक्शन प्लान बनाने का निर्देश दिया है। हालाँकि आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक राज्य में मास्क नहीं पहनने पर लगभग 1000 लोगों पर जुर्माना लगाया गया है। इस वक्त गोवा कोरोना मुक्त राज्य है। हालाँकि यहाँ देश और दुनिया के शहरों से बड़ी संख्या में टूरिस्ट घूमने आते हैं, उसके बावजूद भी कोरोना काल में गोवा सेफ रहा। यही वजह है कि गोवा सरकार इस स्थिति को बरकरार रखने के लिए तमाम प्रयास कर रही है। Jansatya News के लिए सुनैना सिंह की रिपोर्ट।